नमस्कार स्वागत आप सभीका महरो राजस्थान में आपके साथ मैं हूँ पल्लवी रवींदर सिंग राजस्थान में जमाजम बारिश के बीच जैपूर सहीत कुछ अन्य जिलों में सावन की जड़ी सी लगी हुई है जैपूर में अलसुबा से बारिश का दोर लगातर जारी है राजधानी में सवेरे लगभग साड़े पांच बजी के आसपास तीनीन से अधिक बारिश दर्ज की गई मसम विभाग ने शनिवार को बारा और जालावार जुले और असपास की इलाखों में अतिन्त भारी बरसात का रेड अलर्ट विभाग न जारी किया जैपूर, अजमेट, टोक, सवाइमाधोपूर, भीलवाडा, बूंदी, कोटा, राजसमंद, तितौरगर जुले में एक दो इस्थान पर भारी सियत भारी बारिश होने का अनुमान है और अलर्ट जारी कर दिया गया है, इसके साथ साथ, भारी बरसात के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है, मौसम सुहाना होते ही, लोग वीकेंड मनाने के लिए बाहर निकलने लगे हैं, उधर राज़िस्थान के परिटन इस्थलो पर, आज लोगों की खासी भूर भारी बारिस का दोर तीन अगस तक जारी रहने की संभावना है 31 जुलाई को 12 और 14 वाड में एक दो स्थानों पर अत्यनत भारी बारिस का रेड अलर्ट है जैपूर अजमे टोक सवय माधोपूर भील वाड़ा बूंदी कोटा राज समची तोरगण में एक स्थानों पर भार पर भारी बारिश का औरंज अलर्ट है करोली उदयपूर प्रताबगर नागौर और पाली में एक दो स्थानों पर भारी बारिश का यलो अलर्ट तो नागौर के किसानों को फसल खराबे से हुए नुकसान के भरपाई को लेकर बीमा क्लेम का भुकतान मिल जाये तो इससे बड़ी रहात उसके लिए और क्या हो सकती है नागवर जुले में ऐसे हजारों किसानों को राहत दिलाई गई है जिनको बैंक हातों में तेकनीकी खामी होने के कारण उनके फसल बीमा क्लेम राशु का भुगतान नहीं हो पा रहा था उपनिदेश्य क्रशविस्तार डॉक्टर शक्कर रामबेडा लीड बैंक मेनेजर संदेब गुपता और रिलाइंस एग्रो अंशुरेंस कंपनी के प्रतनिदी अभिलाश की टीम ने पूरे प्रयास करते हैं के कल्याण के लिए चुलाई गई इस मोहिम को अंतिन छोड तक पहुचाने का प्रयास किया कॉंग्रिस के रास्टे महासुचुव प्रभारी अजय माकर ने दो दिन विधाय को और एक दिन पदाधिकारियों किस साथ मंथन करने का फैसला किया इस मंथन में पहले विधाय को और बाद में पदाधिकारियों का फीड़बैक लिया गया मंथन के बाद ये सवाल भी राजनितिक शित्रों में घूम रहा है कि अब जब होमबर्ग पूरा हो गया तो नतीज़ा कब आएगा यानि मंथन मंदल फेर बदल कब होगा और राजनितिक नियुक्तियों का सिलसला कब तेज होगा प्रभारी अजय माकन अपने तीन दिन के दोरे और फीड़बैक के बाद अपनी रिपोर्ट को कॉंग्रिस अध्यक्ष सोनिया गांधी को सौपेंगे इस रिपोर्ट के आधार पर राजस्थान में मंदल फेर बदल राजनितिक नियुक्तियों और संगटनात्मक फेसल किया जाएंगे मानजर है कि अगस्त में अशुरुवात हो सकती है पहले जुला अध्यक्षों की घोशना की जा सकती है इसके बाद मंत्रिमंडल में फेर बदल बोर्ड नियमों में च्रेयर्मेन सुनसदे सचियों की नियुक्ति सहित अन्ने काम होंगे माकर ने 28-29 जुलाई को विधान साबा में कॉंग्रेस और समर्थित विधायकों के साथ समवात किया था और कल PCC में पदाधिकारियों के संग बैठक भी ली तो सीकर राजस्तान के शोहर के घंटागर शुरित में वैपारी अमित पंसारी की कार का शुशा तोड़कर दस लाख रुपे और 25,000 के असपस पुलिस ने करनाटर के गिरोग को गिरफतार कर लिया है इन पैसों के साथ में लेकिन उनसे रुपे की बरांगी पुलिस के सामने अब बड़ी चुनोती बन चुकी है रुपे अभी भी गायब है पुलिस ने गिरफतार चार औरोपियों को शुकरवार को ने आले में पेश किया जहां से उन्हें तीन अगस्त तक रिमांट पर पुलिस को सौप दिया गया है पुलिस आरोपियों से चोरी कर ले जाई गई रकम के बारे में पूस्ताश कर रहे है गिरिफ्तार आरोपी वारदात के बाद पैसों को आपको बताते चलें आराम से खर्च कर रहे थे शहर कोतवाल कनहया लाल ने बताया है कि पैसा आते ज्राइफ रूट और एशो आराम पर पैसा खर्च कर दिया गया सीकर शहर में होई वारदात के बाद इन्होंने कुछ पैसा ऑनलाइन सक्टा में लगा दिया कुछ पैसा घर पर जिनों को भीजने की जानकारी मिली वहां से पैसा बरामत करने के लिए पुलिस टेम का नाटक गई हुई है पुलिस गिरों से जु पैस रोड पर दो यूकों पर जानलेवा हमला कर पैर तोडने वाले हाटकोर अपराधियों को अग्रिम पूस्तराच के लिए पांच दिन के रिमांड पर लिया गया है तो कार में सवार होकर खुशी खुशी हस्ते हुए उद्यवपूर की वादियों में मौज मस्ती करने जा रहे पांच दोस्तों में से चार की जैपूर कोटा राश्ट्रे राजमार के सरोली मोड पर शुक्वार रात सडग दुरगटना में मौत हो गई एक गंभीर घायल को जैपूर रफर कर दिया गया जहां उसका इलाज चल रहा कामा भरत पुनिवासी पांस दोस्त आपको बताते चले उद्यवपूर घूमने गए थे वे हसी खुशी और मौज मस्ती करते हुए कार में सफर कर रहे थे इसी दोरान अचानक सरोली मोड चौराहे पर बिना देखे मार्क पर आये वाहन से उनकी काट टकरा गई अचानक हुई दुरुगटना में चारों की मौके पर ही मौत हो गई है जबकि एक गंभीर रूप से घायल है चारहा इस्तित होटल पर बैठे लोग भाग कर मौके पर गए और पुलिस को घटना की सूचना देकर कार में बुरी तरह फसे मौत को और घायलों को बाहर निकाला पुलिस ने मौत को के शवो को दूनी अस्पताल की मौर्चरी में रखवाया जबकि गंभीर खायल को टूंक रफर कर दिया है हालाद गंभीर होने पर उसे जैपूर रफर कर दिया गया जहां उसका उपचार चल रहा शनिवार सुबा परजुनों की पहुचने पर पुलिस ने मौत को के शवो को पोस्ट माटम करा उन्हें सौप दिया है इधर पुलिस दुर्घटना के कई घंटों बाद या पता नहीं कर पा रही है कि दुर्घटना करके फरार जो हो गए वो कहां गया खे आपको बताते चले ट्रक्टर ट्रॉली की टककर से ये भीशन सड़ा खासा हुआ है ऐसी प्रथन जाच में पता चला है लोकि मंतरी अशोग गहलोत ने शुक्रवार को एक बड़ा फैसला लेते हुए सभी कैटेगरी की नियूनितम मजदूरी बढ़ाने का फैसला लेते हुए नियूनितम मजदूरी की दरों में 27 रुपे का इजाफा करने के प्रस्ताव को मजदूरी दे दी है बड़ी हुई दरें एक जुलाई 2020 से लागू होंगी इस सम्मन में श्रम विभाग की ओर से अधिसूचना भी जारी कर दी गई है अधिसूचना के अनुसार अब अकुशल मस्दूर को 225 रुपे के स्थान पर 252 रुपे प्रतिदिन या 6,552 रुपे प्रतिमा अधिस्ट एस साथ साथ आपको बतातीक लिए उच खुशल शरम को 299 रुपे के स्थान पर 326 रुपे मिलेंगे 8476 प्रितिमा मिलेंगे इस तरह नियुनितम मजदूरी में 702 रूपे प्रितिमा की बढ़ोतरी हुई है बताया जा रहा है कि एक जुलाई 2020 से प्रिस्तावित नियुनितम मजदूरी की दरों को एक जनुरी 2019 से 30 जुन 2020 तकी अवेड में उभोकता मूल सूचकांक में हुई व्रद की आधार पर तै किया जाएगा राजस्तान प्रशासनिक सेवा के वरिष्ट वितन शंकला के 28 और कनिष्ट वितन शंकला के 63 अधिकारियों को शिगरी पदोननत का लाब मिलेगा मुख्यमित्रिय अशुक गहलोत ने राजस के इन 151 अधिकारियों को वरिष्ट चुतासा योगता के आधार पर वर्श 2021-2022 में नेमेत पिछले सालों के दौरान डेफर प्रणालियों के तौरान ये फैसला लिए राजस की वरिष्ट वितन शंकला के 85 अधिकारियों को वर वरिष्ट वितन शंकला के 62 अधिकारियों को वरिष्ट चुतासा योगता के आधार पर वर्श 2021-2022 में नेमेत और एक अन्य अधिकारियों को वर्श 2018-2019 में डेफर्ड पदोन्नत मिलेगी गरतलब है कि कार्मिंग विभाग की विभाग ये पदोन्नत समित की 26 जुलाई को राजस्तान लोक सेवा आयोग में आउजित वैठक में विभिन वेतन शंकला के इन अधिकारियों को पदोन्नत करने की अभिशन साकी गई थी